बॉलिवूड एक्क्रेस और दिगज एक्टर और टीमसी सांसत शत्रुगन सीना की लाडली सोनाक्षी सीना इन दिनों अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर खबरों में हैं अटकले लगाई जा रही थी कि सोनाक्षी अपने बॉइफ्रेंड और एक्टर जहीर इकबाल संग इस महीने के अंत में शादी करेंगी हाला कि अब इनकी होने वाली शादी को लेकर एक नया अपडेट सामने आया है सोनाक्षी की शादी की खबरों के बीज सबके मन में एक सवाल है कि सोनाक्षी सीना शादी करेंगी या निका जिसको लेकर अब बड़ी जानकारी सामने आ रही है बताया जा रहा है कि सोनाक्षी पहले ना निका करेंगी और ना ही शादी इस बारे में सुनाक्षी की एक दोस्त ने क्या कुछ कहा है जानते हैं जूम की एक रिपोर्ट के अनुसार सुनाक्षी सीना की दोस्त ने बताया है कि उन्हें 23 जून की शान को कपल सुनाक्षी जहीर के साथ जश्न मनाने का नियोता मिला है लेकिन real marriage के बारे में अभी भी कुछ भी जानकारी नहीं दी गई है आगे उनकी दोस्त ने कहा है कि कपल पहले ही registered marriage कर चुके हैं या फिर 23 जून की सुभा ऐसा कर सकते हैं लेकिन कोई initiative marriage नहीं होने जा रही बस एक party होगी बता दे कि सुनाक्षी जहीर की शादी की अभी तक कोई भी official पुष्टी नहीं हुई है लेकिन सुनाक्षी के परिवार के करीबी सुत्रों ने समाचार agency PTI को ये जानकारी दी है कि ये खबर सच है बताया जा रहा है कि सुनाक्षी के फैमली के reaction की बात करे तो सुनाक्षी के पिता शत्रुगन सीनहा और उनके भाई लव सीनहा ने reaction देते हुए कहा कि उन्हें इस चादी के बारे में कुछ भी नहीं पता इसके साथ ही लव ने कहा कि उनका इस शादी से कोई लेना देना नहीं है उनका कहना है कि इस शादी पर उन्होंने किसी भी तरह प्रतिक्रिया देने से इनकार कर दिया है इसके साथ ही इसमें किसी भी तरह के involvement से भी मना कर दिया है बता दे कि इस से पहले सुनाक्षी के पिता शत्रुगन सीना का reaction भी सामने आया था शत्रुगन सीना ने कहा है कि आजकल के बच्चे कुछ भी पूछते नहीं हैं बस बता देते हैं शत्रुगन सीना ने सुनाक्षी की शादी के सवाल पर reaction दिया था उन्होंने कहा था कि उन्हें अभी तक इस बारे में कुछ भी नहीं पता है वो अभी दिल्ली में है शत्रुगन सीना ने बेटी की शादी की खबरों पर इस तरह रियक्ट किया है कि जैसे उन्हें कुछ पता ही नहीं है आपका इस चारी को लेकर क्या कहना है हमें अपनी राय जरूर बताएं